नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 17 मार्च। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar Board के बारहवीं के परिणाम में इस बार लड़कों का रहा दबदबा। बिहार में टैक्स फ्री होगी द कश्मीर फाइल्स। बिहार के सरकारी अस्पतालों को मिले इतने लैब टेक्नीशियन। कई जगहों पर Bihar Board ने रद्द की गणित की परीक्षा। बिहार में शुरू हुआ 12 साल से ऊपर के बच्चों का वैक्सीनेशन। अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar Board के बारहवीं के परिणाम में इस बार लड़कों का रहा दबदबा। Bihar Board की तरफ से एक बार फिर से रिकॉर्ड कायम करते हुए Inter के परीक्षा के परिणाम को जारी कर दिया गया, जो कि शिक्षा मंत्री Vijay Kumar Choudhary ने खुद किया है। वहीं इस बार के जारी किए गए परिणाम में लड़कों का दबदबा ज्यादा रहा। बारहवीं बोर्ड की परीक्षा में इस बार कला संकाय से Sangam Raj छियानवे दशमलव चार प्रतिशत अंक हासिल करते हुए ओवरऑल टॉपर बने हैं। वो वीएम Inter कॉलेज गोपालगंज के छात्र हैं। वहीं वाणिज्य संकाय में बीडी कॉलेज patna के छात्र अंकित कुमार गुप्ता चौरानवे दशमलव छह प्रतिशत अंक लाकर टॉपर बने। विज्ञान संकाय में केएलएस कॉलेज nawada के सौरभ कुमार और plus two Ashok high school Daudnagar Aurangabad के अर्जुन कुमार चौरानवे दशमलव चार प्रतिशत अंक लाकर संयुक्त रूप से टॉप रहे हैं। पछुआ हवा के साथ ही बिहार में 35 डिग्री सेल्सियस पहुंचा पारा। बिहार में गर्मी का सितम जारी है। मौसम का मिजाज बिहार में हर दिन के साथ और ज्यादा ही तल्ख होता जा रहा है। बढ़ता तापमान मार्च के महीने से ही लोगों को सताने लगा है। आलम कुछ यूं है कि पारा 33 से 35 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया है। हालांकि अभी रात का तापमान तो ठीक है, लेकिन आने वाले पांच दिनों में प्रदेश का मौसम शुष्क और आसमान साफ रहने वाला है। आलम कुछ यूं भी है कि प्रदेश का पारा 36 डिग्री सेल्सियस तक भी जाने का पूर्वानुमान है। मौसम विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बिहार में पछुआ हवा के साथ सूरज भी अपने तेवर दिखा रहा है। बीते दिन की ही बात करें तो मौसम विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार पिछले 24 घंटे के दौरान प्रदेश का मौसम शुष्क बना रहा और आसमान साफ रहा। सबसे कम न्यूनतम तापमान 15 डिग्री सेल्सियस जीरादेई में दर्ज किया गया और औसत न्यूनतम तापमान 17 से 19 डिग्री के बीच रहा। निगरानी विभाग ने मारी अब भ्रष्ट इंजीनियर के ठिकानों पर रेड। बिहार में भ्रष्ट तरीके से अकूत संपत्ति हासिल करने वाले पदाधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। इसको लेकर बीते दिन ही एक बार फिर से निगरानी विभाग की टीम ने एक बड़े अधिकारी के ठिकाने पर छापेमारी की और भारी मात्रा में अवैध संपत्ति का खुलासा किया है। इसको लेकर निगरानी विभाग ने siwan के जल संसाधन विकास विभाग के कार्यपालक अभियंता हरे कृष्ण प्रसाद के ठिकानों पर छापेमारी कर तिरपन लाख कैश, भारी मात्रा में गहने, जमीन के कई कागजात के साथ साथ लगभग छह लाख के पुराने नोट भी जब्त किए हैं। इसके अलावा एलआईसी और बैंक के कई कागजात भी अब तक बरामद किए गए। इस टीम का नेतृत्व कर रहे एसके मोआर ने कहा है कि रेड का काम अभी जारी रहने वाला है।
nawada के सूर्य मंदिर हंडिया में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। nawada जिले के हंडिया का ये सूर्य मंदिर बिहार के सबसे ज्यादा प्रसिद्ध चार सूर्य मंदिरों में से एक है और पौराणिक और ऐतिहासिक सूर्य मंदिरों में शुमार है। हंडिया गांव स्थित यह सूर्य नारायण मंदिर द्वापर कालीन बताई जाती है। मान्यताओं के अनुसार द्वापर युग में मगध सम्राट जरासंध का इन क्षेत्रों में साम्राज्य था। कहा जाता है कि जरासंध की पुत्री धन्यावती यहाँ तालाब में स्नान कर भगवान सूर्य की पूजा अर्चना करती थी। सूर्योपासना को लेकर बड़ी संख्या में श्रद्धालु यहाँ पूजा अर्चना करने आते हैं। कहा जाता है कि सच्चे मन से मांगी गई मुरादें यहाँ पूरी होती है। कोई भी याचक यहाँ से खाली हाथ वापस नहीं लौटता। दो दशक बाद बिहार के सरकारी अस्पतालों को मिले इतने लैब टेक्नीशियन। चिकित्सा के क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले लैब टेक्नीशियन की नियुक्ति लगभग 23 साल के बाद की गई है, जिसकी जानकारी खुद स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने दी। बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा अनुशंसित 1160 लैब टेक्नीशियनों की पोस्टिंग विभाग विभिन्न स्वास्थ्य संस्थानों में कर दी गई है। इससे ही सरकारी अस्पतालों में मरीजों को जांच में आसानी होगी और आर्थिक बोझ में भी राहत मिलेगी। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे की माने तो इससे पहले भी उन्नीस सौ निन्यानवे में एकीकृत बिहार में एक सौ तिरासी लैब टेक्नीशियन की नियुक्ति हुई थी। टेक्नीशियन की कमी के कारण सरकारी अस्पतालों में मरीजों को विभिन्न प्रकार की जांच में परेशानी होती थी। राज्य के स्वास्थ्य संस्थानों को नए लैब टेक्नीशियन के मिलने से सरकारी अस्पतालों में आने वाले मरीजों को अस्पताल के अंदर ही विभिन्न प्रकार की जांच सुविधा उपलब्ध हो पाएगी। कथित पेपर लीक के चलते Bihar Board ने रद्द की गणित की परीक्षा। Bihar Board की तरफ से बीते दिन बारहवीं के परिणाम को जारी कर दिया गया है। हालांकि मैट्रिक के परिणाम आने में देरी की संभावनाएं जताई जा रही है, क्योंकि Bihar school examination board BSEB ने कथित पेपर लीक को लेकर Bihar Board दसवीं बीएसईबी गणित का पेपर रद्द कर दिया। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार Bihar Board ने दसवीं कक्षा के मैट्रिक के छात्रों के लिए बीएसईबी गणित का पेपर रद्द किया है। बोर्ड की तरफ से साझा की गई आधिकारिक जानकारी के अनुसार Bihar Board दसवीं परीक्षा दो हजार बाईस के लिए बीएसईबी गणित का पेपर अब चौबीस मार्च दो हजार बाईस को आयोजित किया जाएगा। मोतिहारी जिले के पच्चीस केंद्रों के छात्र जहां लीक हुआ था फिर से परीक्षा के लिए उपस्थित होंगे। परीक्षा सुबह साढ़े नौ बजे से दोपहर बारह बज के पैंतालीस मिनट तक आयोजित की जाएगी। बिहार के इन दो जिलों में लगेंगे 500 मेगावाट के सोलर बिजली प्लांट। बिहार में सोलर पावर प्लांट लगाने का काम जोर शोर से किया जा रहा है। इसके तहत ही राज्य में कई एनटीपीसी के तहत ही विद्युत परियोजनाएं संचालित की जा रही हैं। हाल ही में नबीनगर की एक और इकाई से उत्पादन शुरू हुआ है। ऐसे में बिहार में कजरा और पीरपैंती में सोलर बिजली प्लांट लगाने को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि lakhisarai के कजरा और भागलपुर के पीरपैंती में बनने वाली इस परियोजना से लगभग पाँच सौ मेगावाट सोलर बिजली का उत्पादन होगा। देश के कुछ एक परियोजनाओं में बिहार की यह परियोजना शामिल होगी, जहां सोलर होने के बावजूद भंडारण की क्षमता होगी। बिहार में तटबंधों, नदियों से संबंधित आंकड़ों के प्रबंधन में नई तकनीक का होगा इस्तेमाल। बाढ़ प्रबंधन के काम को अधिक प्रभावी बनाने के लिए निरंतर कई तकनीक का इस्तेमाल जल संसाधन विभाग मुख्यमंत्री Nitish Kumar के निर्देश पर किया जा रहा है, जिसके बाद ही अब बिहार में नदियों से संबंधित आंकड़ों के प्रबंधन में भी नई तकनीक का इस्तेमाल होगा। तकनीक आधारित इस नए सिस्टम से विभाग के अधिकारी किसी भी समय कहीं भी नदियों और तटबंधों से संबंधित रियल टाइम डेटा के साथ उपलब्धि प्राप्त कर करने में अब सक्षम होंगे। इसको लेकर जल संसाधन विभाग के मंत्री संजय कुमार झा ने बताया कि राज्य में तटबंधों और नदियों से संबंधित आंकड़ों के बेहतर प्रबंधन के लिए एक नया सिस्टम विकसित किया गया है। इसको ही Bihar embankment asset management system नाम दिया गया है। इस नए सिस्टम के संबंध में अधिकारियों और अभियंताओं को प्रशिक्षण भी दिया गया है। मुखिया प्रमुख समेत सभी पदाधिकारी 31 मार्च तक करें ये, नहीं तो होगी कार्रवाई। बिहार में सभी नवनिर्वाचित मुखिया और प्रमुख समेत सभी पदाधिकारियों को 31 मार्च तक अपनी संपत्ति सार्वजनिक करने के लिए बाध्य किए गए हैं। अगर ऐसा नहीं हुआ तो कार्रवाई तय मानी जाएगी। यानी कि अब मुखिया प्रमुख समेत सभी पदाधिकारियों की संपत्ति सार्वजनिक होगी। इसको लेकर विभाग ने सभी जिलाधिकारियों और जिला पंचायत राज पदाधिकारी को दिशा निर्देश भी जारी किया है। आपको बता दें, पंचायतों के पदधारक में मुखिया, उप मुखिया, प्रखंड प्रमुख, उप प्रमुख, जिला परिषद अध्यक्ष और उपाध्यक्ष आते हैं। विभाग का मानना है कि पंचायतों को विकास कार्य के लिए बड़ी मात्रा में धनराशि उपलब्ध कराई जाती है, फिर भी बहुत जगहों से ऐसी शिकायतें आती रहती हैं कि धनराशि का प्रयोग व्यक्तिगत लाभ के लिए भी किया जाता है। राष्ट्रीय जांच एजेंसी दिल्ली ने निकाली रिक्तियां। राष्ट्रीय जांच एजेंसी दिल्ली ने सड़सठ पद पर आवेदन की मांग की है, जिसके तहत ये एजेंसी ने सहायक उपनिरीक्षक के तैंतालीस पद पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास स्नातक की डिग्री होना अनिवार्य है। वहीं हेड कांस्टेबल के चौबीस पद पर आवेदन की मांग की गई है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास टेन प्लस टू की डिग्री होना अनिवार्य है। आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तारीख छह अप्रैल दो हजार बाईस है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट W W W dot N I A dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बिहार में शुरू हुआ बारह साल से ऊपर के बच्चों का वैक्सीनेशन। बिहार में बीते दिन बच्चों का वैक्सीनेशन शुरू हो गया है। इसको लेकर बिहार में छप्पन दशमलव दो छह बच्चों का कोरोना टीकाकरण लगाने का लक्ष्य रखा गया है, जिसकी शुरुआत बीते दिन patna के गुरु नानक भवन स्थित वैक्सीनेशन सेंटर में की गई। बच्चों के वैक्सीनेशन के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरह का रजिस्ट्रेशन करने का विकल्प दिया गया है। आपको बता दें कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कोविन ऐप के माध्यम से जारी है। वहीं वैक्सीनेशन सेंटर पर ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन कराकर वैक्सीन दिया जा रहा है। बिहार में बारह से तेरह साल के बच्चों में बालकों की संख्या चौदह दशमलव दो आठ लाख है, जबकि बालिकाओं की संख्या तेरह दशमलव आठ नौ के करीब है। वहीं तेरह से चौदह साल के आयु वर्गों में बालक की संख्या चौदह दशमलव दो छह लाख है और बालिकाओं की संख्या तेरह दशमलव आठ तीन लाख है। भारत बायोटेक करेगी अब बिहार में निवेश। टीका बनाने वाली कंपनी भारत बायोटेक अब बिहार में अपना निवेश बढ़ाने वाली है। भारत बायोटेक के मुख्य प्रबंध निदेशक डॉक्टर कृष्णा एल्ला ने मंगलवार को बिहार के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन से उनके आवास पर मुलाकात की और बिहार में निवेश करने की इच्छा जाहिर की है। भारत बायोटेक के मुख्य प्रबंध निदेशक डॉक्टर कृष्णा एल्ला ने उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन और उद्योग विभाग के अधिकारियों को इनोवा फूड पार्क और एल्ला फूड पार्क बेंगलुरु आने का न्यौता भी दिया। उद्योग मंत्री ने भारत बायोटेक का आमंत्रण स्वीकार किया और उन्होंने बिहार सरकार की तरफ से उन्हें हर तरह की सहायता के लिए आश्वस्त किया है। डॉक्टर कृष्णा एल्ला ने कहा कि बिहार में कृषि क्षेत्र में अपार संभावनाएं हैं। इसके अलावा उन्होंने बिहार में बायोटेक पॉलिसी, फूड पॉलिसी और फार्मा इंटरमीडिएट पॉलिसी लाने की सलाह दी है।
विधानसभा के विवाद छोड़ आम लोगों की समस्या सुनने के लिए पहुंचे सीएम नीतीश। जहां एक तरफ मुख्यमंत्री Nitish Kumar विधानसभा में हो रहे हंगामे का विषय बने रहे, वहीं दूसरी तरफ वो बीते दिन सदन से ही बाहर रहे। इस दौरान वो अपने गृह जिला nalanda पहुंच गए, जहां वो नगर नौसा पहुंचे, जहां पर ही जदयू के सभी कार्यकर्ता और आम लोगों से मिलकर उनका हालचाल जाना और लोगों की समस्याओं को भी सुना। हालांकि सीएम नीतीश का ये nalanda में पहला दौरा नहीं था, बल्कि मुख्यमंत्री इन दिनों लगातार nalanda के विभिन्न ब्लॉकों का दौरा कर रहे हैं। इस दौरान ही उन्होंने अपनी कई बातें भी कही, जिसके तहत ही उन्होंने कहा कि विधान परिषद के चुनाव के कारण कोई सभा नहीं कर रहे हैं, इस कारण वो व्यक्तिगत रूप से जाकर लोगों से मिल रहे हैं। अब बिहार से यूपी की दूरी होगी कम। अब बिहार और यूपी की दूरी कम होने वाली है। siwan जिले की सीमा पर दो पुलों का निर्माण कार्य चल रहा है। दरौली और गाभीरार सीमा पर पुलों का निर्माण पूरा होने से उत्तर प्रदेश के सफर में चार से पांच घंटे का समय बचने वाला है। बक्सर, वाराणसी और विंध्याचल की यात्रा भी अब बेहद ही सुगम होने वाली है। साथ ही इसके निर्माण से मऊ, गाजीपुर, आजमगढ़ के बीच की दूरी भी कम होगी। इसके अलावा बलिया से कारोबार भी बढ़ेगा। बलिया जिले के चांदपुर, बांसडीह, सतहवार और सिकंदरपुर से हर दिन siwan के बाजारों में हरी सब्जियां आती हैं। इसको लेकर ही saran के मांझी में बने पुल का इस्तेमाल करना होता है या फिर दरौली में बने पीपा पुल का, जिसके बाद ही अब उम्मीद है कि लोगों की जिंदगी आसान होने वाली है। देश के नेतृत्व में विकसित राज्य बनने की तरफ तेजी से अग्रसर है बिहार। भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी ने nawada से राजद प्रत्याशी सलमान रागिब के पक्ष में प्रचार प्रसार करते हुए बीते दिन देखे गए। इसी दौरान उन्होंने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि आज मुख्यमंत्री Nitish Kumar के निर्देश पर यह मेरा सातवां नामांकन है। सत्रह साल पहले Nitish Kumar ने बिहार की बागडोर को संभालने का काम किया था। उस समय बिहार का कुल बजट मात्र बाईस हजार करोड़ रुपए था और आज उनके नेतृत्व में दो लाख सैंतीस हजार करोड़ का बजट है। ये बदलाव एक कुशल नेतृत्व का परिणाम है। जो नेता प्रभावशाली होता है, बड़ा होता है, दूरदर्शी होता है, वो प्रदेश के विकास के लिए योजनाओं का निर्माण करता है। हम अपने आप को भाग्यशाली मानते हैं कि ऐसे नेतृत्व के साथ काम करने का अवसर मिला, जो बिहार में जाति पाति से ऊपर उठकर काम कर रहा है। बिहार में टैक्स फ्री होगी द कश्मीर फाइल्स। कश्मीरी पंडितों के साथ हुए अप्रिय वाक्यों और पलायन की पृष्ठभूमि पर बनी फिल्म द कश्मीर फाइल्स देश भर के सिनेमाघरों में दिखाई जा रही है। हालांकि फिल्म कैसी है, कैसी नहीं, ये आप सोशल मीडिया पर इसकी हो रही चर्चाओं से अंदाजा लगा सकते हैं। यही कारण भी है कि फिल्म ज्यादा से ज्यादा लोग देखें, इसको लेकर के कई राज्यों ने पहले ही फिल्म को टैक्स फ्री कर दिया है। उत्तर प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक और मध्य प्रदेश के बाद अब बिहार में भी द कश्मीर फाइल्स को टैक्स फ्री करने की मांग उठ रही है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि कश्मीर फाइल फिल्म को लेकर के विधान परिषद टैक्स फ्री करने की मांग बीते दिन भाजपा एमएलसी ने उठाई। विधान परिषद में वित्त मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने कहा कि इस फिल्म की चर्चा सभी जगह पर हो रही है। पीएम मोदी ने भी इसकी चर्चा की है। मैं आज ही इस संबंध में आधिकारिक तौर पर बैठक कर इस फिल्म को टैक्स फ्री करने की घोषणा करूंगा।
शरद यादव को खाली करना होगा सरकारी बंगला। लोकतांत्रिक जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष शरद यादव को लेकर बड़ी जानकारी निकल करके सामने आई है, जिसके तहत ही अब बतौर राज्यसभा सांसद शरद यादव को दिल्ली में जो सरकारी बंगला अलॉट हुआ था और मौजूदा वक्त में वो जिस बंगले में रह रहे हैं, अब वो बंगला उन्हें खाली करना पड़ सकता है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार इसके लिए उनके पास पंद्रह दिनों का वक्त कोर्ट की तरफ से दिया गया है। आपको बता दें कि कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश विपिन सांघी और न्यायमूर्ति नवीन चावला की पीठ ने इस बाबत अपनी बात कही है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि शरद यादव को राज्यसभा की सदस्यता से अयोग्य घोषित कर चार साल से अधिक का समय बीत चुका है। ऐसे में उनके लिए सरकारी आवास बनाए रखने का कोई औचित्य नहीं है। नाराजगी के बाद बीते दिन पहुंचे विधानसभा अध्यक्ष। बिहार विधानसभा में स्पीकर और मुख्यमंत्री नीतीश के बीच की शुरू हुई नोकझोंक अब खत्म हो गई है, जिसका प्रमाण बीती शाम को ही देखने को मिला था, जब दोनों के मिलन की तस्वीर सामने आई थी, जिसके बाद ही बीते दिन वो सदन में पहुंचे। हालांकि इस दौरान विपक्ष का भी खूब हंगामा देखने को मिला। हालांकि अध्यक्ष विजय सिन्हा मंगलवार को भी विधानसभा में आए थे, लेकिन वो विधानसभा सदन के अंदर नहीं पहुंचे थे। जानकारों की माने तो देर शाम को ही अध्यक्ष और मुख्यमंत्री के बीच मुलाकात हुई और फिर ही दोनों की सुलह हो गई थी। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे कवि नचिकेता की। नचिकेता वैदिक युग के एक तेजस्वी ऋषि बालक थे। इन्हें इनकी कथा तैतरीय ब्राह्मण तथा कठोपनिषद और महाभारत में उपलब्ध होती है। उन्होंने भौतिक वस्तुओं का परित्याग किया और यम से आत्मा और ब्रह्म विषय पर ज्ञान प्राप्त किया। नचिकेता उद्दालक ऋषि के पुत्र थे, जिन्होंने सर्वस्व दक्षिणा वाला विश्वजीत यज्ञ किया था। कारणवश रुष्ट होकर पिता ने पुत्र को यमलोक में जाने का श्राप दिया। नचिकेता ने यम से तीन वर प्राप्त किए, जिसमें से सबसे महत्वपूर्ण वर अध्यात्म विद्या का उपदेश था। नचिकेता का ये आख्यान महाभारत के अनुशासन पर्व में और वाराह पुराण में भी तात्पर्य भेद से उपलब्ध होता है। किसी अवान्तर काल में इस, इस आख्यान का विकास नास्तिकेता पाख्यान के रूप में हुआ था। बिहार विधानसभा में उठा सहारा इंडिया के निवेशकों का मसला। सहारा इंडिया का मामला पहले तो patna हाईकोर्ट में चर्चा का विषय बना रहा, वहीं अब सहारा इंडिया का मामला बीते दिन विधानसभा में गूंजा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि सहारा इंडिया के निवेशक इस कंपनी में जमा अपना पैसा वापस मिलने के लिए परेशान है। कंपनी की अलग अलग स्कीम में पैसा जमा करने वाले निवेशकों की शिकायत है कि मैच्योरिटी के बाद भी उनको उनका जमा धन वापस नहीं मिला है। कंपनी के प्रतिनिधि पैसा वापस मांगने पर जमा धन को फिर से उसी या फिर दूसरी स्कीम में जमा करने के लिए सलाह देते हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। ईस्ट इंडिया कंपनी और मराठा शासकों के बीच सत्रह सौ बयासी में सलबाई की समझौता हुआ। आगरा के युद्ध में बाबर से पंद्रह सौ सत्ताईस में चित्तौड़गढ़ के राणा संग्राम सिंह प्रथम पराजित हुए। बौद्ध धर्मगुरु दलाई लामा सन उन्नीस सौ उनसठ में तिब्बत से भारत पहुंचे। भारतीय क्रिकेटर सुनील गावस्कर ने उन्नीस सौ सतासी में टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लिया। उन्नीस सौ छियालीस में महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री पृथ्वीराज चौहान का जन्म हुआ। उन्नीस सौ बासठ में भारतीय अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला का जन्म हुआ। उन्नीस सौ नब्बे में बैडमिंटन प्लेयर साइना नेहवाल का जन्म हुआ था। दो हज़ार सोलह में मशहूर जादूगर पॉल डेनियल का निधन हुआ था।
बजट सत्र के बाद बिहार में चलेगा बुलडोजर। यूपी के बुलडोजर का असर बिहार में भी अब देखने को मिलने वाला है। बीते दिन इसको लेकर भूमि एवं राजस्व मंत्री रामसूरत रॉय ने विधान परिषद में एक सवाल के जवाब में कहा कि बजट सत्र के बाद अप्रैल से पूरे प्रदेश में बुलडोजर चलाया जाएगा और दबंगों पर बड़ी कार्रवाई की जाएगी। दरअसल विधान परिषद में एमएलसी संजीव कुमार सिंह ने सरकारी भूमि पर अतिक्रमण किए जाने का मामला उठाया था। संजीव सिंह ने कहा कि बिहार में सरकारी भूमि पर स्थित शिक्षण संस्थानों से संबंधित सारे ब्यौरे जैसे मौजा, खाता, खेसरा और रकबा को डिजिटल रूप से तैयार नहीं किए जाने के कारण भूमि पर धड़ल्ले से अतिक्रमण किया जा रहा है। बाबर आजम ने अब सबसे ज्यादा समय तक क्रीज पर टिकने का बनाया रिकॉर्ड। पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ कराची के नेशनल स्टेडियम में जारी दूसरे टेस्ट मैच के दौरान रिकॉर्ड की झड़ी लगा दी। उन्होंने इस दौरान करियर की बेस्ट पारी खेली। हालांकि वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने के बावजूद वो दो, अपने दोहरे शतक से चूक गए। बाबर अगर दोहरा शतक लगाते तो ये उनके करियर का पहला दोहरा शतक होता, लेकिन दोहरे शतक से चूकने के बाद उन्होंने एक साथ कई वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए हैं। बाबर अब दुनिया के पहले ऐसे कप्तान बन गए हैं जिन्होंने एक टेस्ट मैच में चौथी पारी में एक सौ नब्बे से ज्यादा रन बनाए हैं। एसएमएस भेजकर तुरंत लिंक करें आधार पैन कार्ड। अगर आपने अभी तक अपने आधार कार्ड से पैन कार्ड को लिंक नहीं किया है तो फटाफट ये काम करें, क्योंकि लास्ट डेट बेहद नजदीक है। दरअसल केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अनुसार आप इकतीस मार्च तक अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं। इसके लिए अपने स्मार्टफोन में मैसेज ऐप खोलें, एक नया मैसेज बनाएं, टेक्स्ट मैसेज सेक्शन में टाइप करें U I D P A N, twelve अंकों का आधार नंबर, दस अंकों का पैन नंबर और five six seven six seven eight या 56161 पर एसएमएस भेजें। इसके अलावा आप वेबसाइट से भी ये काम कर सकते हैं। इसके लिए आपको W W W W dot income tax India e filing dot G O V dot I N पर जाना होगा। राबड़ी देवी ने Nitish Kumar पर कसा तंज। हाल हाल ही में स्पीकर विजय सिन्हा और Nitish Kumar की नोकझोंक की खबर आई थी। हालांकि दोनों के बीच सब कुछ ठीक हो जाने का दावा किया गया है। इसके बाद ही विपक्ष की तरफ से सीएम नीतीश पर निशाना साधा गया है। इसको लेकर पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी ने बीते दिन विधान परिषद में पत्रकारों से बातचीत करते हुए साफ तौर पर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत ही उन्होंने कहा कि किस तरह से सत्र का संचालन वर्तमान सरकार कर रही है वो हर कोई देख रहा है। सरकार उनकी है, वो जिस तरह चलाए, जैसा सदन चले उसके बारे में क्या कहना, लेकिन जो कुछ हो रहा है वो ठीक नहीं हो रहा है। विधानसभा में जो मामला हुआ, सीएम ने क्या कुछ किया वो सब लोग देख रहे हैं। सरकार उनकी है, वो जिस तरह चलाए, जैसा सदन चलाए उसके बारे में हम क्या कहें, लेकिन जो कुछ हो रहा है वो ठीक नहीं है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है अमित कुमार, श्वेता रॉय, कुश कंट्रोल, नरेश कुमार, गौतम कुमार, दिव्यांशु कुमारी, अनवर करीम खान, जावेद आलम, अभि कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार बिहार में इस बार होली के मौके पर शराब माफियाओं पर नकेल कसने में बिहार पुलिस कामयाब हो पाएगी या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।